नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे गणतंत्र दिवस परेड 2022 के बारे में, इससे जुड़े हुए क्वेश्चंस के बारे में, और आपकी आने वाली परीक्षाओं में इस टॉपिक से 100% एक प्रश्न पूछा ही जाएगा कम से कम। दूसरी बात, हम उन इवेंट्स को सबसे पहले कवर करेंगे जिनसे जो पक्का है कि प्रश्न आएगा ही आएगा, और गणतंत्र दिवस उनमें से एक है। गणतंत्र दिवस परेड 2022 की इसमें बात होगी, हम इसके पास्ट के बारे में बात नहीं करेंगे कि पहली परेड कब हुई, पहले मुख्य अतिथि कौन थे। ज़्यादातर आपको जो वीडियोस देखने को मिलेंगी वो है क्या, थंबनेल में तो गणतंत्र दिवस परेड 2022 लिखा गया, लेकिन बात उसमें क्या की गई है, सिर्फ एक क्वेश्चन डिस्कस किया गया है कि कौन सी वर्षगांठ मनाई गई, उसके अलावा सारे ही उसके पास से रिलेटेड, यानी कि पहला गणतंत्र दिवस, पहले मुख्य अतिथि। लेकिन हमारा जो फोकस रहेगा वो रहेगा 2022 का जो Republic Day सेलिब्रेट किया गया उसी पर। तो सबसे पहला प्रश्न कि 26 जनवरी 2022 को गणतंत्र दिवस की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई, तो मनाई गई है 73वीं, यानी कि ऑप्शन सी इस प्रश्न का राइट आंसर रहेगा। देखिए एक और प्रश्न जो इससे हर बार पूछा जाता है कि मुख्य अतिथि कौन थे, तो देखिए इस बार मुख्य अतिथि कोई भी नहीं थे, ठीक है, इसलिए प्रश्न मैंने ऐड नहीं किया है, तो जो मैं सोचेगा कि वो वाला प्रश्न ऐड ही नहीं किया, तो इस बार कोई भी मुख्य अतिथि नहीं थे। देखिए जो मध्य एशियाई जो पांच देश हैं उनके जो प्रमुख हैं उनको आमंत्रण दिया गया था, लेकिन कोरोना की वजह से या कोई भी और वजह से वो शामिल नहीं हुए। कौन-कौन से हैं आपको उन देशों के नाम याद रखने हैं, उनकी राजधानी और वहाँ पर करेंसी कौन-कौन सी है, ठीक है, क्योंकि अगर किसी देश या उसकी करेंसी से रिलेटेड प्रश्न बना तो प्रश्न वही बनता है जो क्या हो, चर्चा में रहा हो देश, ठीक है। तो मध्य एशिया जो पांच मध्य एशिया देश जिनको बुलाया गया था वो कौन-कौन से हैं, किर्गिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, तजिकिस्तान, कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान, ठीक है। तो पहला प्रश्न हो गया सी 73वीं। अब अगले प्रश्न करने से पहले एक नोट मैंने डाल रखा ताकि आपको जो आगे क्वेश्चंस हम पढ़ेंगे आपको किसी भी प्रकार की कोई कन्फ्यूजन ना हो। कन्फ्यूजन क्यों? क्योंकि इससे पहले देखिए जो गणतंत्र दिवस परेड होती थी तब भी विजेता घोषित किए जाते थे, किसी राज्य की झांकी को सर्वश्रेष्ठ या विजेता घोषित किया जाता था, सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दल चुना जाता था, लेकिन तब क्या कि विजेता एक ही रहता था, आपको एक ही नाम याद करना पड़ता था। इस बार क्या है कि वो विजेता तो रहेंगे ही रहेंगे, लेकिन इस बार एक हर कैटेगरी में एक एक और विजेता भी घोषित किया गया है। जैसे इस बार दो झांकियों को सर्वश्रेष्ठ चुना गया है, दो ही मार्चिंग दलों को सर्वश्रेष्ठ या विजेता घोषित किया गया है। ऐसा क्यों? एक तो जैसे पहले विजेता चुना जाता था वैसे चुना गया है, लेकिन इस बार जनता की वोटिंग के आधार पर भी एक एक विजेता हर कैटेगरी में चुना गया है और उसे क्या नाम दिया गया है, लोकप्रिय पसंद श्रेणी, यानी कि जनता की वोटिंग के आधार पर जो विजेता होंगे उनको रखा जाएगा लोकप्रिय पसंद श्रेणी। तो अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है लोकप्रिय पसंद श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी का खिताब किसे मिला, तब आपका जो आंसर कुछ और होगा। लेकिन अगर सिंपल ऐसा लिखा आया है कि गणतंत्र दिवस परेड 2022 की सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी का खिताब किसे मिला, तब आपका आंसर कुछ और होगा, ठीक है। लोकप्रिय पसंद श्रेणी अगर लिखा हुआ है तभी वो आप आंसर लगाएंगे।
तो ये मैंने लिख रखा कि पहली बार 2022 में ये पेश किया गया, जिसमें आम जनता को माई जीओवी प्लेटफॉर्म के माध्यम से सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दल और सर्वश्रेष्ठ झांकी के लिए वोट करने के लिए आमंत्रित किया गया था। ऑनलाइन मतदान 25 से 31 जनवरी 2022 के बीच आयोजित किया गया था। ठीक है, अब चलते हैं प्रश्नों की तरफ। तो मैं आपको साथ साथ में बताता चलूंगा। तो गणतंत्र दिवस परेड 2022 की सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी का खिताब मिला है उत्तर प्रदेश को। इस प्रश्न का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा उत्तर प्रदेश। ठीक है, अब हम बात करते हैं जनता की वोटिंग के आधार पर, यानी कि लोकप्रिय पसंद श्रेणी में। तो लोकप्रिय पसंद श्रेणी में जो सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी का खिताब मिला है वो मिला है महाराष्ट्र को। और महाराष्ट्र ने जो झांकी प्रस्तुत की उसकी थीम क्या थी? जैव विविधता और महाराष्ट्र के राज्य जैव प्रतीक। ठीक है, अब हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश की कि जो उत्तर प्रदेश ने झांकी प्रस्तुत की उसकी थीम क्या थी। तो उसकी थीम थी, देखिए थीम भी याद रखनी पड़ेगी आपको, उसकी थीम थी एक जिला एक उत्पाद और काशी विश्वनाथ धाम। ठीक है, इसके अलावा कुछ और की पॉइंट्स है कि 12 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों ने हिस्सा लिया था गणतंत्र दिवस परेड में परेड में। दूसरी एक और महत्वपूर्ण बात है कि झांकियों का चयन कौन करता है कि जे जे राज्य की झांकी परेड में हिस्सा लगी तो ये चयन करता है रक्षा मंत्रालय, ये भी आप याद रख सकते हैं। देखिए पहला स्थान तो रहा उत्तर प्रदेश की झांकी का, दूसरा स्थान रहा कर्नाटक का और तीसरा स्थान रहा मेघालय का। कर्नाटक ने जो झांकी प्रस्तुत की उसकी जो थीम थी वो थी पारंपरिक हस्तशिल्प के पालने, यानी कि क्रेडल ऑफ ट्रेडिशनल हैंडीक्राफ्ट्स। और मेघालय ने जो झांकी प्रस्तुत की उसकी जो थीम थी 50 साल के राज्य का दर्जा और महिलाओं के नेतृत्व वाली सहकारी समितियों और एसएचजी को श्रद्धांजलि पर आधारित झांकी के लिए मिला। दूसरा और तीसरा अगर आपको याद ना भी रहे तो आपको पहला तो जो यानी विनर है, जो विजेता, वो तो याद रखना ही है, लेकिन अगर आप नायब तहसीलदार की बात करें तो आपको पहला, दूसरा, तीसरे तक भी याद रखना पड़ेगा। नेक्स्ट प्रश्न, तीन सेवाओं में सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दल किसे चुना गया? तीन सेवाएं मीन्स थल सेना, वायुसेना, नौसेना, ठीक है, यानी कि एयरफोर्स, आर्मी और इंडियन नेवी। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर है वो है भारतीय नौसेना, भारतीय नौसेना यानी कि इंडियन नेवी। अब हम बात करते हैं लोकप्रिय पसंद श्रेणी यानी कि पीपल पॉपुलर कैटेगरी, यानी कि जनता की वोटिंग के आधार पर किस मार्चिंग दल को इन तीनों सेनाओं में सर्वश्रेष्ठ चुना गया। तब चुना गया है भारतीय वायुसेना को, जनता की पसंद, भारतीय वायुसेना, इंडियन एयरफोर्स। नेक्स्ट प्रश्न, सीएपीएफ अन्य सहायक बलों के बीच सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दल किसे चुना गया? पहले जो विजेता मार्चिंग दल चुना गया वो बात की गई हमने तीन सेनाओं के बीच। अब है सीएपीएफ और अन्य सहायक बल। सीएपीएफ का मतलब सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स, यानी कि जो पैरामिलिट्री पुलिस फोर्स रहती है, अब उनकी बात की जा रही है पैरामिलिट्री फोर्सेस और उनके साथ जो अन्य सहायक दल जो मार्चिंग में हिस्सा ले रहे थे उनमें से किसको चुना गया? तो उनमें से जो चुना गया वो है सीआईएसएफ, यानी कि central industrial security force, security force, option C, option C आपको पीडीएफ में मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है।
अब हम बात करते हैं जनता की पसंद के आधार पर इस कैटेगरी में किसे विजेता घोषित किया गया। तो जनता की पसंद के आधार पर जो सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दल चुना गया पैरामिलिट्री फोर्सेज में वो है केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी कि सीआरपीएफ। नेक्स्ट प्रश्न, केंद्रीय मंत्रालयों और विभागों की श्रेणी में किस मंत्रालय की झांकी को विजेता घोषित किया गया? अब बात की जा रही है मंत्रालयों की। दूसरी बात देखिए, इसमें जो नागरिक उड्डयन मंत्रालय वो पहली बार परेड में हिस्सा ले रहा था, ठीक है, ये भी आप याद रखेंगे। तो इसका जो आंसर है वो है केंद्रीय मंत्रालय और विभागों की श्रेणी में शिक्षा मंत्रालय और नागरिक उड्डयन मंत्रालय की झांकी को संयुक्त रूप से, यानी कि दोनों को संयुक्त रूप से विजेता घोषित किया गया है। अब हम बात कर लेते हैं शिक्षा मंत्रालय ने जो झांकी प्रस्तुत की उसकी थीम क्या थी। तो शिक्षा मंत्रालय और कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय की जो झांकी की थीम थी वो थी राष्ट्रीय शिक्षा नीति यानी कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। और नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने जो झांकी पेश की उसकी थीम थी उड़े देश का आम नागरिक, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि मंत्रालयों में जनता की पसंद के आधार पर यानी कि लोकप्रिय पसंद श्रेणी में किस मंत्रालय की झांकी को सर्वश्रेष्ठ या विजेता घोषित किया गया। तो लोकप्रिय पसंद श्रेणी में संचार मंत्रालय डाक विभाग की जो झांकी है उसे विजेता घोषित किया गया है। और थीम क्या थी? India post 75 years at resolve resolve महिला सशक्तिकरण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस वर्ष बीटिंग रिट्रीट समारोह से कौन सी धुन गीत हटा दिया गया है? ये धुन गीत 2020 में भी हटा दी गई थी, 2021 में से फिर से बहाल कर दिया गया और 2022 में से पुनः हटा दिया गया। ये है option C abide by me. ये महात्मा गांधी का प्रसिद्ध ईसाई भजन है, ठीक है, पसंदीदा ईसाई भजन है कौन सा? अबाइड बाय मी, इसको हटा दिया गया, ठीक है। नेक्स्ट, गणतंत्र दिवस पर राष्ट्रपति को कितने तोपों की सलामी दी जाती है? तो कितने तोपों की सलामी दी जाती है? 21। ये तो अगर आप तुक्का भी लगाते तब भी आपका सभी का सही होता। दूसरी बात, बात राष्ट्रपति की हुई तो मैं आपको बता दूं, गणतंत्र दिवस परेड में जो परेड में जो मुख्य किरदार रहता है वो राष्ट्रपति का ही रहता है। इसके अलावा इसके विपरीत 15 अगस्त में मुख्य किरदार होता है प्रधानमंत्री का। गणतंत्र दिवस परेड में जो परेड की सलामी ली जाती है वो राष्ट्रपति के ही द्वारा ली जाती है। झंडा भी राष्ट्रपति के द्वारा ही फहराया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, इसके अलावा इसके विपरीत 15 अगस्त को प्रधानमंत्री झंडा फहराते हैं। 8 नंबर का क्वेश्चन, क्या भारत के गणतंत्र दिवस परेड में कभी पाकिस्तान का मुख्य अतिथि आया है? ये क्वेश्चन देखिए आपको एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, वैसे पूछा भी जा सकता है, आजकल कुछ भी पूछा जा सकता है। ये वैसे ही मैंने आपकी क्यूरियोसिटी के लिए ये क्वेश्चन ऐड किया हुआ है। तो इसका है कि ऑप्शन बी, हाँ दो बार। दो बार कब कब? पहली बार 1955 में और उसके 10 साल बाद 1965 में। 1965 के बाद आज तक कभी भी पाकिस्तान का मुख्य अतिथि भारत गणतंत्र दिवस परेड में नहीं आया है, ठीक है। तो दो बार ऑप्शन बी इसका राइट आंसर। पाकिस्तान से भारत में गणतंत्र दिवस परेड के मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किए गए पहले व्यक्ति का नाम बताइए। तो 1955 में जो पाकिस्तान से जो व्यक्ति मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुआ था गणतंत्र दिवस परेड में, वो थे मलिक गुलाम मोहम्मद, जो कि गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान थे। Malik Ghulam Mohammad, option A. अब देखिए कुछ की पॉइंट्स है जो कि आपको याद रखने हैं। गणतंत्र दिवस परेड राष्ट्रपति भवन से शुरू होती है। परेड का समापन इंडिया गेट पर होता है। पहली परेड 1950 में हुई थी। आपको पता है कि 26 जनवरी को ही क्यों गणतंत्र दिवस मनाते हैं, क्योंकि हमारा संविधान लागू हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट है, गणतंत्र दिवस पर राष्ट्रीय ध्वज फहराना भारत के राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। बीटिंग रिट्रीट समारोह परेड के अंत का प्रतीक है, ठीक है। बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी प्रत्येक वर्ष 29 जनवरी को होती है। विजय चौक पर इस बार इसका इसे ऑर्गेनाइज किया गया, विजय चौक, ठीक है। तो ये थे Republic day 2022, ठीक है, से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इसके बाहर से कोई भी क्वेश्चन आपको नहीं पूछा जाने वाला। देखिए जो झांकियों की बात मैंने की थी, मैंने आपको ये बता दिया क्या कि झांकियों को जो चयन किया जाता है वो रक्षा मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। पश्चिम बंगाल की झांकी को इस बार शामिल नहीं किया गया था, ठीक है, और ये थोड़ा विवाद का मुद्दा भी बना था। तो पश्चिम बंगाल की झांकी को नहीं शामिल किया गया था। पश्चिम बंगाल की जो झांकी की थीम थी शायद सुभाष चंद्र बोस से रिलेटेड थी। तो देखिए आपने सुभाष चंद्र बोस से रिलेटेड भी कुछ पढ़कर जाना है कि उनके जो जयंती को पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो वो भी मैं आपका अलग से कुछ वीडियो के रूप से, वीडियो के जरिए मैं आपके वो भी क्वेश्चंस कवर करवा दूंगा, ठीक है। ना ही केरल की झांकी को भी इस बार जो रिजेक्ट कर दिया गया था, ठीक है। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि और भी जो एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं परीक्षाओं की, वो भी इन वीडियोस का फ़ायदा उठा सके, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कहीं भी कुछ भी समझ में ना आया हो तो कमेंट कर दीजिएगा। इसका पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा डाउनलोड करने का।